अम्रीश पूरी नाम ही काफी है। उन्हें नर्बली दिने वाले तांतरिक मोला राम के रोल में कास्ट करने के लिए स्पीलबग को काफी मेहनत करनी पड़ी। स्पीलबग चाहते थे कि अम्रीश ओडिशन देने अमेरिका आए। अम्रीश का कहना था कि जिसे ओडिशन लेना है वो मुंबई आए। इसके बाद भी अम्रीश ने स्पीलबग की फिल्म के लिए कोई दिल्चस्पी नहीं देखाई। फिर जब सर रिचर्ड एटनबरो ने उन्हें कहा कि स्पीलबर्ग की फिल्में खास होती हैं तो पूरी ने वो फिल्म कर ली। वे एटनबरो के डायरेक्शन वाली गांधी 1982 में काम कर चुके थे। पहले स्क्रीन टेस्ट में हुए फेल जीवन बीमा में की नौकरी। बहुत कम लोगों को मालूम है कि अमरीश पूरी को मुंबई आने के बाद संघर्ष के दुनों में एक बीमा कंपनी में नौकरी करनी पड़ी थी रंगमंच तथा विग्यापनों के रास्ते अपनी अधाकारी का लोहा मनवाकर हिंदी सिनिमा के सबसे मशूर हलनायक के रू वन बीमा नगम में नौकरी कर ली ये था अमरीश पूरी के करियर का पहला पुरुसकार अमरीश पूरी भीमा कंपनी की नौकरी के साथ नाटककार सत्यदेव दूवे के लिखे नाटकों पर पृत्वी थी universal में काम करने लगे थे रंगमंची ये प्रस्तुतियों ने उन्ह अम्रीश पुरी को 1960 के दशक में रंग मंच को आगे बढ़ाने में अहम भूमिकाने भाई, उन्होंने दूबे और गिरीश कर नार्ग के लिखे नाटकों में प्रस्तुतियां दी, रंग मंच पर बेहतर प्रस्तुति के लिए उन्हें 1989 में संगीत नाटक एकेडमी की तरफ से पुरस्कार दिया गया जो उनके अभिने करियर का पहला बड़ा पुरस्कार था, फिल्मों के ये डायलोग आज भी जबान पर चड़े हुए हैं, फिल्मों में खलनायक के किरदार में अम्रीश पुरी को ऐसा पसंद किया गया कि फिल्म मिस्टर इंडिया में उनका किरदा परदेश का अमरीका में प्यार का मतलब है लेंदेन, लेकिन हिंदुस्तान में प्यार का मतलब है सिर्फ देना देना देना, इन सनवादों में पूरी हिंदुस्तानी संस्कृती निहित है, कई फिल्मों के लिए अमरीश पुरी को मिला सरुश्रेश्ट सेह अभिनेता का खित प्रेम पुजारी से फिल्मों की दुनिया में प्रवेश करने वाले अमरीश पुरी के अभिने से सजी कुछ मशूर फिल्मों में निशान्त मंथन गांधी मंडी हीरो कुली मेरी जंग नगीना लोहा गंगा जमुना सरस्वती राम लखन दाता त्रिदेव जादुगर घायल फूल और काटे विश्वातमा दामीनी करन अर्जुन को यला आदी हैं अमरीश पुरी ने हिंदी के अलावा कंणड पंजाबी मलियालम तेलुगू और तमिल फिल्मों तथा हॉलिवुड फिल्म में भी काम किया उन्होंने अपने पूरे करियर में 400 से ज्यादा फिल्मों म जो 2005 में उनके निदन के कुछ दिन बाद रिलीज हुई